Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube चैनल्स पर। ये हमारा टेस्ट नंबर 238 है, 238 है और हम आज मैराथन क्लास लेंगे। क्या है मैराथन क्लास? ये एनएचएम का मॉडल पेपर आप समझेंगे, उसी तरह सॉल्व करेंगे। इसमें सभी सब्जेक्ट से मैंने क्वेश्चंस लिए हुए हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए very very important role play करेंगे और करंट का भी कुछ डाटा इसमें इंक्लूड किया गया है, कंप्यूटर से भी हैं और जीके रीजनिंग सब कुछ इसमें इंक्लूड किया गया है, कुछ क्वेश्चन, ठीक है। और काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है ये आपके सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर ये आर स्टेट के सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए, ANM GNM staff nurse, BSc nursing post BSc nursing के लिए, UP PCS nursing officer exams के लिए, UP CHO, MPCHO, Rajasthan CHO, Uttarakhand NHM, Bihar ANM, Bihar CHO exam, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Assam, Kerala, Punjab, Haryana सभी राज्यों के लिए समान रूप से उपयोगी क्वेश्चन होंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर आप फर्स्ट पढ़ेंगे, फिर आंसर बताएंगे क्या है राइट आंसर, और लास्ट में बताएं आपने कितने क्वेश्चन सही किए। भारत को टीबी मुक्त कब बनाने का लक्ष्य रखा गया है, आपको बताना है। भारत को टीबी मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है, क्या रखा गया है? The target has been set to make India TB free. क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर हो। थोड़ा फास्ट चलेंगे, आप अपने आंसर थोड़ा फास्ट देंगे, ठीक है। ऑप्शन बीस का राइट आंसर है 2025 रखा गया। क्या भारत से टीबी को ख़त्म कर दिया जाएगा 2025 तक, ये लक्ष्य रखा गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। भारत सरकार के द्वारा लक्ष्य रखा गया है कि 2025 तक टीबी से भारत को मुक्ति मिल जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर आप टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम पूछा गया है, what is the full form of the W W, ठीक है, क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन देख लें फिर आंसर बताएं सावधानी के साथ, जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। क्या होगा राइट आंसर इसका? World wide web, option B इसका राइट आंसर होगा। क्या वर्ल्ड वाइड वेब होता है डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम? Option B is the right answer. एक पॉइंट नीचे लिखा गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये समझ लें। यहाँ पर मेंशन किया गया टिम बर्नर्स ली, यही वो बंदा है, ठीक है, जिसने डब्ल्यू डब्ल्यू का खोज किया था, ठीक है, इन्वेंटेड बाय टिम बर्नर्स ली। एक क्वेश्चन पूछा जाता है वर्ल्ड वाइड वेब के खोजकर्ता कौन है, ठीक है, या डब्ल्यू डब्ल्यू के खोजकर्ता कौन है, तो आप ध्यान रखेंगे टिम बर्नर्स ली है, ठीक है, ये नाम आप याद रखेंगे, टिम बर्नर्स ली। ओके, कब की थी? उन्नीस सौ नवासी में की थी, 1989 में की थी। ओके, ये ब्रिटिश साइंटिस्ट थे। ओके, टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू डब्ल्यू की खोज की थी, ये पॉइंट याद रखेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ें फिर आंसर बताएं, जो भी राइट आंसर हो। कौन सा विषाणु रोग है जो मच्छर से फैलता है? Which is the viral disease which is spread through mosquito. Mosquito के द्वारा फैलता है लेकिन विषाणु वाला है, ठीक है, वायरस वाला है। क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, येलो फीवर, पीत ज्वर है, ये वायरस के द्वारा फैलने वाला एक मच्छर से संबंधित रोग है, ठीक है, एडीज मच्छर की वजह से फैलता है। बाकी जो दिए गए ये प्लाज्मोडियम है और ये बैक्टीरिया है, और ये सभी क्या है अलग अलग से डिफाइन किए गए हैं, अलग अलग उनसे मैच खाते हैं, ठीक है। लेकिन ये वाला जो है ये, ठीक है, ये वाला ये किसके माध्यम से होता है? ये होता है वायरल के माध्यम से। किसके माध्यम से? वायरल के माध्यम से, ओके। और ये सभी अलग अलग होते हैं, बाकी ये होता है वायरल के माध्यम से, ये बैक्टीरिया के माध्यम से होने वाले हैं, आ, ये बीसी, और ये वाला क्या है, ये प्लाज्मोडियम के माध्यम से होने वाला रोग है, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर फोर, क्वेश्चन नंबर फोर है, रीजनिंग से पढ़ें फिर आंसर बताएं जल्दी से। यहाँ पर दिया गया Z equal to fifty two है, ए सी टी का वैल्यू दिया गया फोर्टी एट, बैट का मान आपको बताना है क्या होगा राइट आंसर इसका, बैट की वैल्यू क्या होगी, बी ए टी। जो भी पैटर्न आपको अगर सॉल्व कर रहे हैं तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं, हम सॉल्व करते हैं इसे। देखिए यहाँ पर जेड इजकल टू लिया गया है फिफ्टी टू, इसका मतलब जेड का ए बी सी डी में नंबर होता है छब्बीस, A B C D E F G H I J K L, जब ऐसा आप पढ़ेंगे एक्स वाई जेड पहुँचेंगे तो जेड का जो नंबर होता है जेड इजकल टू छब्बीस आता, और जेड में आपको पता ही है छब्बीस नंबर पे आएगा, तो छब्बीस का डबल कर दिया गया है, छब्बीस का डबल किया गया कितना होता है फिफ्टी टू, छब्बीस का डबल करके यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है, वो कितना होता है फिफ्टी टू होता। और यहाँ पर देखिए ए सी टी लिखा गया, इसका मतलब क्या होगा, ए फॉर वन होता, सी फॉर थ्री होता, टी फॉर ट्वेंटी होता, कितना होता बीस। तो यहाँ पर आप देखेंगे बीस तीन तेईस एक चौबीस, ठीक है, चौबीस का जब डबल करेंगे, डबल ही किया गया, ठीक है, चौबीस का डबल करेंगे तो कितना होगा फोर्टी एट आएगा। इसी तरह बैट का देखेंगे यहाँ पर बी ए टी, तो बी इक्वल टू टू होता और ए इक्वल टू वन होता, टी इक्वल टू ट्वेंटी होता, तो देखेंगे बीस एक इक्कीस दो तेईस, कितने होंगे तेईस, तेईस इंटू दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, क्योंकि डबल किया जा रहा है, तेईस दूना छियालीस होता है, ठीक है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री टू जा फोर्टी सिक्स, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ओके। तो समझ गए होंगे आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फाइव, पढ़ें फिर आंसर बताएं। दिए गए विकल्पों में से भिन्न या असंगत की पहचान कीजिए, क्या है राइट आंसर। यहाँ पर आपको बताना है तीन एक जैसे होंगे, किसी न किसी प्रकार से उनका रिलेशन होगा, संबंध होगा, एक भिन्न होगा, डिफरेंट होगा, वो बताएं आप। इसका जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन ए होगा, क्या एक सौ चौंसठ, वन सिक्सटी फोर, ये भिन्न है, ये असंगत है, ये गलत है, ठीक है। बाकी सभी क्या है, किसी न किसी नंबर्स के स्क्वायर लिखे हुए हैं, जैसे सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, ट्वेंटी का स्क्वायर चार सौ होता है, ये इलेवन का स्क्वायर लिखा गया है, और जो यहाँ पर वन सिक्सटी वन लिखा गया है एक सौ चौंसठ, ये किसी का स्क्वायर नहीं होता है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन ए सही होगा, ठीक है। ये सात का स्क्वायर, बीस का स्क्वायर, ये ग्यारह का स्क्वायर लिखा है, और ये किसी का स्क्वायर नहीं होता, किसी का भी वर्ग नहीं होता, ओके, इसलिए ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर सिक्स, पढ़ें फिर आंसर बताएं। कोई भी वेबसाइट एक्सेस करने पर सबसे पहले जो पेज दिखाई पड़ता है उसे क्या कहते हैं? What is the first page that appears where you access any website, क्या है राइट आंसर इसका। जब भी आप क्या करते हैं, कोई भी पेज एक्सेस करते हैं वेबसाइट में या कंप्यूटर में या लैपटॉप में, तो उसे क्या कहा जाता है आपको बताना है, वो कौन सा पेज कहलाता है। ऑप्शन देख लें फिर आंसर बताएं।
ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा होम पेज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मेन पेज, फर्स्ट पेज, ये सभी गलत हैं, पूर्णतया गलत हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। ये कंप्यूटर से क्वेश्चन था, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर सेवन, क्वेश्चन देख लें सेवन, ये डायरेक्शन से लिया गया क्वेश्चन है, पढ़ें फिर आंसर बताएं। राधा उत्तर की ओर मुंह करके खड़ी है, वह सीधे दस किलोमीटर चलती है, बाएं पंद्रह किलोमीटर जाती है, अंत में बाएं घूमकर दस किलोमीटर जाती है। अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? यहाँ पर दूरी बताना है कि राधा कहाँ पर चली गई है, ठीक है, कितनी दूर पर। तो अब चलिए हम सॉल्व करते हैं। अगर आप इसे सॉल्व करें तो वीडियो को पॉज कर लेना। राधा उत्तर की ओर मुँह करके खड़ी है, तो इसका मतलब राधा का जो फेस है वो किधर की ओर है? उत्तर की ओर मुँह करके खड़ी हुई है, ठीक है, इस तरफ इधर को मुँह करके खड़ी है। अब इसे हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। राधा उत्तर की ओर मुँह करके खड़ी है, वह सीधे दस मीटर जाती है। मान लो राधा ये थी और यहाँ पर नहीं, यहाँ पर बनाएंगे थोड़ा पिक्चर्स इस जगह पर। मान लो कि ये राधा थी इस जगह और ये उत्तर की ओर मुँह करके खड़ी थी और उत्तर की ओर सीधे चली गई दस, कितना गई? दस किलोमीटर, दस मीटर लिखा हुआ किलोमीटर, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वो बाएं मुड़कर दस किलोमीटर चलती है बाएं। जब राधा का मुंह उत्तर की ओर होगा तो बायां हाथ राधा का इधर की ओर होगा, ठीक है। चलती कितनी है? पंद्रह चलती है इधर, ठीक, पंद्रह आ गई राधा। फिर लिखा है अंत में बाएं घूमकर, फिर अंत में बाएं घूमकर दस किलोमीटर जाती है। जब राधा का मुंह इधर की ओर होगा, पश्चिम की ओर, ठीक है, तीर की ओर, तो उसका जो बायां हाथ होगा वो नीचे की ओर होगा। किधर होगा? नीचे की ओर। तो इधर कितना आई? दस आई। अब देख रहे होंगे आप, ये वाली दूरी पंद्रह है तो और ये दूरी पंद्रह है, ये दूरी पंद्रह है, आमने सामने की साइडें बराबर हैं, आमने सामने की साइडें बराबर हैं, तो ये भी साइड कितनी होगी? पंद्रह होगी। और आप अगर जानते हो थोड़ा बहुत, ये आयत बन रहा है, हिंदी इंग्लिश में से रेक्टेंगल कहते। अगर ये दस है तो ये भी दस है, ये पंद्रह है तो नीचे वाली भी पंद्रह होगी, क्योंकि समान दूरियाँ हैं, ठीक है। यहाँ पर अपोजिट साइड क्या है? इक्वल है, तो ये पंद्रह होगी ये भी। तो इसलिए जो राधा की दूरी होगी वो कहाँ पर पहुँच जाती है, कितना पहुँच जाती है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह किलोमीटर, ठीक है। अब वह आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? इस जगह से, ये आरंभिक स्थान था तो आरंभिक स्थान से यहाँ पर राधा खड़ी है, कुछ भी कर रही होगी, ठीक है। तो राधा यहाँ पर खड़ी है, तो ये घर था उसका, यहाँ से चली थी, पहले ऐसे गई, फिर ऐसे गई, ऐसे गई, यहाँ पर आ गई। प्रारंभिक स्थान ये है उसका, इनिशियल पॉइंट जहाँ से स्टार्ट किया था, यहाँ पर आ गई। तो ये दूरी कितनी है? ये वाली दूरी हम माप लेंगे, ये पंद्रह है, तो इसका मतलब ऑप्शन क्या होगा? सी राइट आंसर होगा पंद्रह। ओके, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर एट नंबर, क्वेश्चन नंबर आप एट पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब शुरू की गई थी? क्या होगा राइट आंसर? कमेंट करें। जितने भी इस तरह के क्वेश्चन होंगे आप उन्हें देखेंगे। When was the प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लॉन्च, ये याद कर लेंगे आप पूरे सभी, ओके, क्योंकि सभी अच्छे क्वेश्चन है। दो हज़ार सोलह में शुरू की गई थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। क्या? दो हज़ार सोलह प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। बहुत सारी योजनाएं हमने ली हैं ताकि आपका कवर हो जाए योजना वाला चैप्टर, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर नाइन, पीएम किसान मानधन योजना कब शुरू की गई थी? ज़्यादा चर्चाएं में रहती जितनी वही ली है मैंने, ठीक है। When was PM Kisan Maandhan Yojana launched, क्या है राइट आंसर इसका? देखिए एक क्वेश्चन ये लिया है, एक टेन नंबर पे लिया है, इनमें काफ़ी मतलब माइनर डिफरेंस है, समझेंगे उन्हें, ठीक है। प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना यहाँ पर लिखा है, तो क्या होगा राइट आंसर इसका? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, क्या 2019, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 2019 में पीएम किसान मानधन योजना शुरू की गई है 2019 में। ये कुछ ऐसी योजनाएं हैं जो प्रधानमंत्री के द्वारा, नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू की गई हैं, जो लगातार पूछी जा रही हैं एग्जाम्स में, ठीक है। ये कंटिन्यूअस पूछी ही जा रही हैं, ठीक है। ये स्टैटिक जीके के रूप में भी जानी जाती हैं और करेंट अफेयर के रूप में भी। तो जितनी योजना है ये दो चार पाँच साल आठ साल पुरानी नहीं सब पूछते हैं, लेकिन हमने कुछ फोकस किया है जब से नरेंद्र मोदी की सरकार चली है 2014 से 2020 के बीच वाली सभी योजनाएं ली हैं जो ज़्यादा पूछी जा रही हैं इस समय पर, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन है, रीजनिंग से है। क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ें फिर आंसर बताएं। दिए गए विकल्पों में से भिन्न या असंगत की पहचान कीजिए। आपको इसमें बताना है कौन सा अलग है लेटर। ये क्वेश्चन यहाँ पर आप दोबारा देखेंगे सही से, दिए गए विकल्पों में से जो असंगत की पहचान करनी थी आपको यहाँ पर बताना था डिफरेंस कौन सा है। यहाँ पर देख लें आप, अब ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको आंसर बताना है क्या है इसका राइट आंसर। जो तीन एक जैसे होंगे एक डिफरेंस होगा वही बताना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा? ये ऑप्शन ए डिफरेंट है क्योंकि ये वॉवेल्स लिखे बाकी सभी कॉन्सोनेंट हैं, ठीक है। अगर आपको बता दें जो टोटल जो अल्फ़ाबेट होते वो छब्बीस होते, ठीक है। कितने होते? ए से जेड तक छब्बीस होते, उसमें से पांच वोवेल्स होते। वोवेल्स कौन कौन से होते हैं ये रिवीजन्स कर ले, हो सकता है आप भूल गए हो, ठीक है। ए ई आई ओ यू ये पांच वोवेल्स होते हैं, ठीक है। इनके अलावा कई जगह इन्हीं से क्वेश्चन पूछ लिए जाते, इनमें से कोई दे दिया जाता और आपसे बाकी दे दिया जाते कंसोनेंट को, ठीक है। कॉन्सोनेंट इक्कीस होते इनको छोड़ के, ठीक है। ये ए ई आई ओ यू ए ई आई ओ यू को छोड़ के, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप ई क्या है, वोवेल्स है, बाकी बी सी एफ ये क्या है, कॉन्सोनेंट है, ओके। तो ध्यान रखेंगे आप, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा इस प्रकार से, ओके। अब आप क्वेश्चन नंबर इलेवन पढ़े, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन पढ़ लें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया है किसान सम्मान निधि योजना कब शुरू की गई थी? When was the Kisan Samman Nidhi Yojana launched? क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, 2018 में शुरू की गई थी, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ये किसान सम्मान निधि योजना कब शुरू की गई थी? 2018, आप ध्यान रखेंगे, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पर question number twelve, question number आप ट्वेल्व पढ़ेंगे फिर आंसर बताएंगे। पीएम केयर फंड की स्थापना कब की गई थी? When was PM care fund establish? Mind में थोड़ा आपने जोर डालें, आपको पता होगा प्रधानमंत्री केयर फंड इसे को कहा जाता है, ठीक है। कब शुरू किया गया था? दिए गए ऑप्शन में से आप बता सकते हैं राइट आंसर।
ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ये 2020 को शुरू किया गया था, जिसमें लोग क्या कर रहे थे, अपनी इच्छा के अनुसार डोनेशन कर रहे थे कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए, कुछ सहायता की जा सके, इसलिए लोग क्या कर रहे थे, प्रधानमंत्री केयर फंड में क्या कर रहे थे, डोनेट कर रहे थे, पैसा डोनेट कर रहे थे। बहुत से लोगों ने डोनेट किया था, उसमें कई हज़ार करोड़ रुपया आया था प्रधानमंत्री केयर फंड में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, 2020 में ये शुरू किया गया था। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question number thirteen, question number आप थर्टीन पढ़े फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया आरोग्य सेतु ऐप कब शुरू किया, कब जारी किया गया, कब शुरू किया गया था। आपको यहाँ पर पढ़ना है, when was the Aarogya Setu app launched. क्या है राइट आंसर इसका, कमेंट करके बता सकते हैं जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, 2020 में शुरू किया गया था, ठीक है। आरोग्य सेतु ऐप 2020 में, केयर फंड जो शुरू किया गया था वो भी 2020 में। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पीएम केयर फंड क्यों शुरू किया गया था, ठीक है। तो जो कोविड नाइन्टीन कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए, ठीक है, कोविड नाइन्टीन में सहायता करने के लिए लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा सहायता की जा सके और कोविड महामारी से लड़ने के लिए ये सरकार को, गवर्नमेंट को पीएम केयर फंड में कुछ पैसा डोनेट किया गया था, ठीक है, ना कि किसी से ज़बरदस्ती दिया जा रहा था, डोनेशन था, ठीक है। इसमें कई हज़ार करोड़ रुपया आया है, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखना है आपको। आरोग्य सेतु ऐप कब जारी किया गया था, ये 2020 में, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। एक पॉइंट और है यहाँ पर, 6 अप्रैल 2020 को जारी किया गया था और यह दुनिया का सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला मोबाइल ऐप है। कौन? आरोग्य सेतु ऐप, ठीक है। मोबाइल में इसे इंस्टॉल किया जाता था और जो भी कोरोना के पेशेंट होते थे किस जिस भी एरिया में, उन्हें उनका डाटा अपडेट किया जाता था ताकि वो सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखे कि किस एरिया में कितने पेशेंट हैं, ठीक है। ये सभी एक्टिव केसेस दिखाए जाते थे इसमें आरोग्य सेतु ऐप में। क्वेश्चन है चौदह, पढ़ें फिर आंसर बताएं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्डवेयर नहीं है? Which one of the following is not a hardware. क्या है राइट आंसर इसका? अगर आपको हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पता होगा तो आप बता सकते हैं ईजिली इसे। इसका जो राइट आंसर है ना, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, एम एस एक्सेल, ठीक है। एम एस एक्सेल एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है, ठीक है, एक प्रकार के सॉफ्टवेयर है, बाकी ये सभी हार्डवेयर हैं। अब हमको आपको मोटा मोटा बता दें सॉफ्टवेयर हार्डवेयर होते क्या। हार्डवेयर उन्हें कहा जाता है जिन्हें हम छू सकते हैं हाथ से अपने, ठीक है, जिन्हें हम क्या कर सकते हैं, हाथ से छू सकते हैं, टच कर सकते हैं। जैसे मॉनिटर, मॉनिटर का मतलब आपको जैसे टीवी नहीं लगी आपके घर में, उसको मॉनिटर कहा जाता है, उसको हाथ से छू लेते ना। हाँ, माउस पता ही होगा, कंप्यूटर में इधर उधर घुमाया जाता, ठीक है, पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में ये माउस होता। प्रिंटर आपको पता है जहाँ से प्रिंट किया जाता है, इसको भी हम छू सकते हैं। लेकिन जो एम एस एक्सेल होता है इसे नहीं छू सकते क्योंकि ये एक तरह का सॉफ्टवेयर होता है। जैसे एम एस एक्सेल होता और एम एस वर्ड होते, ये सभी सॉफ्टवेयर हैं। M S Excel, M S Office, M S Word, ये सभी क्या है, सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना ये सॉफ्टवेयर है, इसलिए ये क्या है, हार्डवेयर का पार्ट नहीं है। और भी कई हार्डवेयर के पार्ट हो सकते हैं, कुछ भी आप सोच सकते हैं जिसको आप छू सकते हैं, आंखों से देख सकते हैं और हाथ से छू सकते हैं, ठीक है। जैसे सीपीयू हो गया और जितनी भी चीज़ें होंगी वहाँ पर आप छू सकते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर सब उन्हीं को कहा जाता है जिसमें क्या होता है, जिनको हम हाथों से छू सकते हैं, कोई भी चीज़ हो सकता है, कोई भी डिवाइस हो सकता है, ओके। जिसको हम केवल देख सकते हैं, हाथ से छू नहीं सकते, उसे कहा जाता है सॉफ्टवेयर। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर पंद्रह, पढ़ें फिर आंसर बताएं। पीत ज्वर को रोकने के लिए कौन सी वैक्सीन दी जाती है? Which vaccine is given to prevent the yellow fever? Yellow fever को रोकना है तो कौन सी वैक्सीन दी जाती है? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ये सेवनटीन डी वैक्सीन दी जाती है, ठीक है। सॉरी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, सेवनटीन सत्रह डी वैक्सीन दी जाती है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ओके। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर सिक्सटीन, पढ़ें जल्दी से। निम्न में से कौन सा रोग बैक्टीरिया द्वारा पैदा होता है या हो जाता है? Which of the following disease is caused by bacteria? क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करें। बैक्टीरिया के माध्यम से होता है, एक डिसीज है, वो कौन सी है? दिए गए ऑप्शन में से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ट्यूबरकुलोसिस कहें या क्षय रोग कहें, ये बैक्टीरिया से होने वाली या पैदा होने वाली बीमारी है, ओके। बाकी सभी वायरस से रिलेटेड है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सत्रह, पढ़ें जल्दी से आंसर बताएं। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन बीस का राइट आंसर है, भगत सिंह ने दिया था, ठीक है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। Option B is the right answer. यहाँ पर एक पॉइंट लिखा गया जो एग्जाम्स में बहुत पूछा जाता है, भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? तो ध्यान रखना तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को फांसी दी गई थी और तेईस मार्च को इसीलिए शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है और तीस जनवरी को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। तीस जनवरी को गांधी जी की जब हत्या की गई थी नाथूराम गोडसे के द्वारा, तब इसको मनाया जाता था, मतलब इसको मनाया जाता है शहीद दिवस के रूप में, और तेईस मार्च को भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये तीन चार बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि शहीद दिवस के रूप में किस तारीख को मनाया जाता है, उसमें फिर तीस जनवरी नहीं दिया जाता ऑप्शन में, ठीक है। ये ईयर और डेट ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर एटीन अठारह नंबर, यहाँ पर आपको फिल करना है, फिल इन द ब्लैंक है। एक यौन संचारित जीवाणु रोग है, जीवाणु मतलब बैक्टीरिया से, dash a sexual transmitted bacterial disease कौन सी है जो बैक्टीरिया के माध्यम से होने वाली बीमारी है, डिसीज है? कमेंट करें जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, सिफिलिस, ठीक है। ये सिफिलिस बैक्टीरिया के माध्यम से होने वाली बीमारी है। बाकी जो दिए गए हैं किसी न किसी प्रकार से डिफरेंट हैं, ये वायरस के द्वारा होने वाली डिसीजेज हैं, ठीक है, वायरस के माध्यम से। और जो ऑप्शन सी में दिया गया ये बैक्टीरिया से होता है, किसके माध्यम से? बैक्टीरिया के माध्यम से, तो इसलिए ऑप्शन सी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर पॉइंट लिखा गया उसे समझ ले, the cause of the syphilis is bacteria called Treponema pallidum. ये जो सिफिलिस बीमारी होती है, एस टी डी एस होती है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज होती है, ये ट्रेपोनोमा पैलिडम के माध्यम से फैल जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर उन्नीस, पढ़ें, रीजनिंग से है, दिए गए विकल्पों में से भिन्न या असंगत की पहचान कीजिए। पढ़ लीजिए ऑप्शन सभी, जो भी राइट आंसर हो आप बता सकते हैं। यहाँ पर देखें ऑप्शन, जो राइट आंसर आपको लग रहा हो बताएं। दिए गए विकल्पों में से भिन्न या संगत की पहचान करना है आपको, क्या होगा राइट आंसर इसका, कमेंट करें।
ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है गोदावरी रिवर, गोदावरी नदी, ठीक है। ये किसी न किसी प्रकार से एक दूसरे से संबंधित है, वो कैसे संबंधित है ये भी जान ले। ये सभी उत्तर भारत की नदियां हैं। गंगा नदी उत्तर भारत में बहती, यमुना नदी उत्तर भारत में बहती, गोमती नदी उत्तर भारत में बहती, गोदावरी नदी क्या है, ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। इसलिए गोदावरी ऑप्शन सही माना जाएगा। यही डिफरेंट है, हमें डिफरेंट छांटना था यहाँ पर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। जब भी असंगत या भिन्न कहें तो हम मतलब एक ही डिफरेंट होगा, तीन एक जैसे होते, तो ये ऑप्शन सही होगा हमारा। ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है और बाकी ये क्या है, नॉर्थ इंडिया की सबसे बड़ी नदियां हैं। ओके, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया भारत को मलेरिया मुक्त बनाने का लक्ष्य क्या तय किया गया है। The target of the making India sorry target of making India malaria sorry malaria free from has been set. क्या होगा राइट आंसर इसका? The target of the making India malaria free from has been set. क्या रखा गया है भारत को मलेरिया से मुक्त बनाने का लक्ष्य? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 2030 तक भारत से मलेरिया को खत्म कर दिया जाएगा, ये लक्ष्य रखा गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 2030। ओके, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इक्कीस, ट्वेंटी वन पढ़ें फिर आंसर बताएं। फाइलेरिया का कारक जीव निम्न से कौन सा है? Which of the following is the causative organism of the filariasis या फाइलेरिया। क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें जो भी राइट आंसर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ये लिखा है विचेरिया ब्रेनकॉफ्टी, ठीक है, ये इसका राइट आंसर होगा। Option C is the right answer. यहाँ पर देख सकते हैं ये स्पेलिंग मेंशन की गई, फाइलेरिया के लिए जिम्मेदार कारक जीव है, ये पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है। नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी टू, निष्क्रिय प्रतिरक्षा पैसिव इम्यूनिटी निम्न में से किसके द्वारा प्राप्त की जाती है? Passive immunity is achieved by which of the following. क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। पैसिव इम्यूनिटी जो प्राप्त की जाती है वो एंटीबॉडीज के द्वारा प्राप्त की जाती है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एक दो पॉइंट लिखे गए। आर न्यू बॉर्न, देखिए क्वेश्चन टू आंसर के लिए ऑप्शन ये है, एक नया पॉइंट है आपके लिए ध्यान रखेंगे। A new born baby acquires passive immunity from the its mother through the placenta. एक नवजात जो शिशु होता है अपनी माँ से प्लेसेंटा के माध्यम से कैसी प्रतिरक्षा प्राप्त करता है, तो अगर ध्यान रखेंगे तो निष्क्रिय प्रतिरक्षा होता है। कैसी होती, इसे कहा जाता है पैसिव इम्यूनिटी। अगर एक बच्चा अपने माँ से किसी भी प्रकार की कोई जो इम्यूनिटी प्राप्त करता तो उसको कहते हैं पैसिव इम्यूनिटी, हिंदी में कहते हैं निष्क्रिय प्रतिरक्षा। निष्क्रिय प्रतिरक्षा। क्वेश्चन का मतलब, क्वेश्चन में दूसरा पूछा गया था पैसिव इम्यूनिटी किसके द्वारा प्राप्त की जाती है, एंटीबॉडीज़ के द्वारा प्राप्त की जाती है, ठीक है। तो जब भी मैंने आपको बताया कोलेस्ट्रम में कई प्रकार के आईजीजी पाए जाते हैं, तो बेबी में ये क्या होते हैं, आ, चले जाते हैं कोलेस्ट्रम के माध्यम से या मिल्क के माध्यम से, जो क्या करते हैं बेबी को ये पैसिव इम्यूनिटी पैसिव इम्यूनिटी देते हैं, ठीक है। इस तरह ध्यान रखेंगे। बाकी जो क्वेश्चन टू आंसर है वो, वो पॉइंट ध्यान रखेंगे। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री, ज़्यादा डिटेल्स में बात नहीं करेंगे यहाँ पर, थोड़ा क्वेश्चन फास्ट सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। क्यू फीवर के लिए कौन सा पैथोजन जिम्मेदार है? Which pathogen is responsible for the Q fever. क्या है राइट आंसर इसका, कमेंट करें।
ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्या ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है? ये लिखा है कॉक्सेला बर्नेटी। क्या लिखा है? कोक्सेला बर्नेटी। ये क्यू फीवर के लिए जिम्मेदार कारक जीव है या पैथोजन से। क्यू फीवर कैसे हो जाता? कई बार बताइए, एनिमल से रिलेटेड होता। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आप पढ़ें फिर आंसर बताएं, क्योंकि कई बार मैं बता चुका हूँ इन सभी के बारे में। क्वेश्चन नंबर चौबीस पढ़ें आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे पूछा गया, एक संक्रामक एजेंट द्वारा आक्र-, आक्रमण और किसी बीमारी के पहले लक्षण, लक्षणों के प्रकट होने के बीच के लिए समय अंतराल को क्या कहा जाता है? जो बीच का समय अंतराल होता है उसे क्या कहा जाता है? The time interval between the invasion, invasion by an infectious agent and the appearance of the first sign symptoms of a disease known as. क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन देख लें, बहुत बार बता चुका हूँ इस क्वेश्चन को मैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, इंक्यूबेशन पीरियड कहा जाता है। कोई भी बीमारी के जब तक लक्षण उभरने लगते हैं, उसके जो बीच में जो टाइमिंग लगती है बीमारी के मतलब प्रमुख लक्षण उभरने तक का जो समय होता है, ठीक है, तो उसे इंक्यूबेशन पीरियड कहा जाता है। हिंदी में उष्मायन अवधि कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पच्चीस, ट्वेंटी फाइव पढ़ें फिर आंसर बताएं। भारत को चेचक मुक्त किस वर्ष घोषित किया गया था? In which year was the India declared smallpox free? क्या है राइट आंसर इसका? भारत को कब फ्री घोषित किया गया था? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ सतहत्तर में, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में भारत को चेचक मुक्त घोषित किया गया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अब यहाँ पर वर्ल्ड के बारे में भी मेंशन किया गया है, इसे समझ ले। देखिए इंडिया को किया गया था तेईस अप्रैल, ये यहाँ पर कामा लगाएंगे, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सेवन में ये भारत को स्मॉल पॉक्स से फ्री घोषित किया गया था। अगर वर्ल्ड की बात करें, संसार की, दुनिया की, विश्व की, तो आठ मई उन्नीस सौ अस्सी को घोषित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर आप ट्वेंटी सिक्स पढ़ें फिर आंसर बताएं। यहाँ पर पूछा गया है रक्त आधान प्रक्रिया के बाद नर्स द्वारा इस्तेमाल किए गए रक्त बैग को निम्नलिखित में से किस किस रंग के डिब्बे में फेंका जाएगा, ठीक है। After a blood transfusion procedures the nurse should discard the used blood bag. ये पॉइंट है, which of the following coloured bins, किस कलर में डाला जाएगा? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, येलो बैग में, ठीक है। किस में डाला जाएगा? येलो बैग में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पढ़ें फिर आंसर बताएं। पीसीवी वैक्सीन की खुराक किस रूट के माध्यम से दी जाती है? Through which route is the dose of the PCV vaccine? क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है इंट्रामस्कुलर। क्या होगा? Intramuscular. Option B. PCG vaccine होती है ये इंट्रामस्कुलर दी जाती है, या यूँ कहेंगे आईएम रूट के माध्यम से दी जाती है, ठीक है। पीसीवी का पूरा नाम लिखा है, ये लिखा है न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन। ओके, यहाँ पर आप देख लेना। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी एट पढ़ें फिर आंसर बताएं। ये लिखा है क्लेब्स लोफर बैक्टीरिया कहलाता है, आपको बताना है क्या कहलाता है ये।
ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ये लिखा है? कोरिनोबैक्टीरियम डिप्थीरियाई, ठीक है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, टफ लग रहा होगा आपको, लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option C is the right answer. Okay, यहाँ पर भी देख सकते हैं ऑप्शन ये मेंशन किया गया है अपनी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर ट्वेंटी नाइन। यहाँ पर पूछा गया है डीपीटी की बूस्टर खुराक कब दी जाती है? DPT when is the booster खुराक गिवन, क्या है राइट आंसर इसका? डीपीटी की बूस्टर जो खुराक दी जाती है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सोलह सोलह से चौबीस महीने पर दी जाती है, at sixteen to twenty four month पर दी जाती है, ठीक है, डीपीटी की बूस्टर डोज। यहाँ पर क्वेश्चन आप थर्टी पढ़ें फिर आंसर बताएं। पेंटावलेंट टीका कब दिया जाता है? When is pentavalent vaccine given, क्या होगा राइट आंसर इसका? कमेंट करें। छः दस चौदह कब दिया जाता है? छः दस चौदह को दिया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ये ये पूछा जा चुका है कई बार एग्जाम्स में, इसी तरह ध्यान रखेंगे। पहली खुराक छः सप्ताह को, दूसरी खुराक दस सप्ताह को, तीसरी चौदह सप्ताह को, six weeks, ten weeks, fourteen weeks, ठीक है, पेंटावलेंट वैक्सीन दी जाती है। ओके, तो ध्यान रखेंगे आप, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर तेरह नंबर, थर्टीन पढ़ें फिर आंसर बताएं। नवजात नवजात शरीर पर पाए जाने वाले लेनुगो को सबसे पहले कहाँ से हटते हैं? ठीक है, नवजात शरीर में लेनुगो पाए जाते हैं। Where do you first remove the lanugo found on the newborn body, क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, चेहरे से हटते हैं सबसे पहले। लेनुगो क्या होते हैं पहले ये समझ लो, ये क्या होते हैं? ये एक प्रकार के बाल होते हैं। क्या होते हैं? हेयर होते हैं, जो बेबी बेबी में पाए जाते हैं, ठीक है, जन्म लेते समय बेबी में पाए जाते हैं। ये यूट्रस के अंदर ही मतलब उगाते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ से सबसे पहले हटेंगे? ये सबसे पहले चेहरे के हटते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। लेनुगो एक तरह के क्या होते हैं? बेबी में पाए जाने वाले हेयर होते हैं। ये भी पूछा गया है लेनुगो क्या होता है, ठीक है, वर्निस कैसोसा क्या होता है, लेनुगो क्या होता है, ये सब पूछे जा चुके क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। द फर्स्ट हेयर ये लिखा है पहले बाल होते हैं जिसे लेनुगो कहा जाता है, जो बच्चों में पहले बाल होते हैं। Lanugo is the first hair that grow out of the your baby hairs follicles while they are still developing in the womb. जब वो वूम में क्या होता है, जन्म ले रहा होता है या विकास कर रहा होता है या विकसित हो रहा होता है। क्वेश्चन नंबर आप थर्टी टू पढ़ें फिर आंसर बताएं। एंजाइम्स लाइपेज किसके पाचन में सहायक होता है? Enzymes lipase help in the digestion of, क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ये फैट के लिए सहायक होता, ठीक है, फैट फैट के डाइजेशन में सहायक होता है enzymes lipase. Okay, option C is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थर्टी थ्री पढ़ें, तैंतीस नंबर फिर आंसर बताएं। पीसीजी सॉरी पीसीवी वैक्सीन की बूस्टर खुराक कब दी जाती है? When is a booster dose of PCV vaccine given, क्या है राइट आंसर?
देखिए फिर आंसर बताएं जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो। ये दी जाती है नौ से बारह महीने पर दी जाती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। क्या ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है? नौ से बारह महीने पर दी जाती है। ओके, नेक्स्ट है क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर थर्टी फोर, ये लिखा है पेप्सिन एंजाइम्स से मुख्यतः किसके पाचन में सहायक होता या किसका पाचन हो जाता? Pepsin is an enzymes mainly helpful in the digestion of, क्या होगा राइट आंसर इसका? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा प्रोटीन के डाइजेशन में पेप्सिन सहायक होता, लाइपेज फैट के एंजाइम्स में, फैट के डाइजेशन में सहायक होता, ठीक है, पेप्सिन प्रोटीन के उसमें सहायक होता। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फाइव, इंसुलिन का एंटागोनिस्ट क्या है या एंटीडोट क्या है? इस तरह समझेंगे, the antagonist of the insulin या एंटीडोट ऑफ द इंसुलिन, क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या ग्लूकेगॉन होता है, ठीक है, क्या होता है ग्लूकेगॉन। एक बात ध्यान रखिए, उस दिन मैंने आपको बताया था दो, दो दिन पहले वीडियो में अल्फा सेल, बीटा सेल और डेल्टा सेल के बारे में, ठीक है। इसमें मैंने तीसरी बार बोल दिया था, थोड़ा सा गलती से हो गया था, बहरहाल ध्यान रखना है आपको। अल्फा सेल से जो होता है वो ग्लूकेगॉन हार्मोन से निकलता है, क्या ग्लूकेगॉन। आपको ज़्यादा सीरियस नहीं होना, ठीक है। कई बार मैंने उसमें दो तीन बार बोला था, लास्ट में वो दूसरे तीसरे क्वेश्चन में पहुंच गया था, तब मैंने उससे थोड़ा सा इधर उधर बोल दिया था, बहरहाल ध्यान रखना है। अल्फा सेल से ग्लूकेगॉन हार्मोन से निकलता है, बीटा सेल से क्या निकलता, इंसुलिन हार्मोन से स्रावित होता, डेल्टा सेल से सोम-, सोमेटोस्टेटिन हार्मोन से स्रावित होता, ठीक है। तो ध्यान रखें, अल्फा से ग्लूकेगॉन, बीटा से इंसुलिन और यहाँ पर जो डेल्टा सेल है इससे लिखा सोमास्टेटिन, ठीक है, क्या सोमास्टेटिन हार्मोन स्रावित होते, और ये तीनों कहाँ होते हैं, पनक्रियाज में, ओके, ये तीनों सेल्स। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर थर्टी सिक्स, पढ़ें फिर आंसर बताएं। उज्ज्वला योजना कब शुरू की गई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत पूछी जाती है एग्जाम्स में, ठीक है। तो क्या होगा राइट आंसर? एक पहल योजना कब शुरू की थी? उज्ज्वला पहल शुरू की गई दो हज़ार तेरह में, ठीक है, दिसंबर के आसपास दो हज़ार तेरह में। उज्ज्वला कब शुरू की गई थी ये बताना है आपको। उसका भी कनेक्शन क्या है, जो, अ, पहल के बारे में पहले समझ लो थोड़ा सा, क्योंकि बहुत पूछा जाता है। जो डायरेक्ट फंड ट्रांसफर होता है ना, उसके माध्यम से, वो पहल के माध्यम से होता। इसमें जो एलपीजी कनेक्शन जो कराए गए थे, इसमें जो, अ, कुछ, कुछ जो पैसा वापस हो जाता था, ठीक है, कुछ जो पैसा वापस नहीं हो जाता था, एलपीजी भी गैस में कुछ पैसा ट्रांसफ़र किया जाता था, तो इसलिए इसका भी कनेक्शन एलपीजी का, एलपीजी गैस से ही है, ठीक है, एलपीजी गैस से इसमें क्या होता है, फंड को ट्रांसफ़र किया जाता था, उनके खाते में कुछ पैसा लौटा दिया जाता था, ठीक है। तो यही बात ध्यान रखना है आपको। उज्ज्वला बताएं योजना कब शुरू की गई थी, काफ़ी अच्छी है, दो हज़ार सोलह में शुरू की गई थी ये, बलिया से उत्तर प्रदेश के, ठीक है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ओके। यहाँ पर ध्यान दें, एक पॉइंट लिखा गया है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाएगा, उज्ज्वला योजना का संबंध किससे है? ये बीपीएल परिवार की महिलाओं को एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड करा, कराना इसका लक्ष्य होता है, ठीक है, उज्ज्वला योजना का, ठीक है। तो यही लक्ष्य रखा गया था शुरुआत में, पाँच करोड़ बीपीएल परिवारों को क्या किया जाएगा, ये एलपीजी कनेक्शन प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, ये लक्ष्य रखा गया था, ओके। तो ध्यान रखेंगे दो हज़ार सोलह में शुरू की गई योजना है ये। नेक्स्ट है यहाँ पर थर्टी सेवन, थर्टी सेवन पढ़ें फिर आंसर बताएं। पेंटावैलेंट वैक्सीन की कुल कितनी खुराक दी जाती है? How many Total dose of the pentavalent vaccine are given. अभी तो क्वेश्चन ऊपर पढ़ा है, आपको पता ही चल गया होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। तीन दी जाती हैं, कब कब दी जाती हैं ध्यान रखो, छः सप्ताह में दी जाती, फिर दस में दी जाती, फिर चौदह में दी जाती, फोर्टीन में, ठीक है। छः, दस और चौदह वीक में दी जाती हैं, ये तीन दी जाती है। पहली छः में, दूसरी दस में, तीसरी चौदह में दी जाती है। तो ये ध्यान रखेंगे पेंटावैलेंट वैक्सीन, ठीक है। पेंटावैलेंट वैक्सीन में टोटल कितने टीके इंक्लूड किए गए हैं ये भी ध्यान रखना, पाँच टीके इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है, फाइव इन वन, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन है थर्टी एट, क्वेश्चन नंबर आप थर्टी एट पढ़ें फिर आंसर बताएं। प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? When was the Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana launched? क्या है राइट आंसर इसका? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में अभी भी। शुरू बहुत लास्ट जाने कब किया गया था, ठीक है, बहुत पहले, लेकिन पूछा अभी भी दिया जाता। दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, ठीक है, दो हज़ार चौदह में, फोर्टीन, टू थाउजेंड फोर्टीन में। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर थर्टी नाइन, यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से हिपेरिन का एंटीडोट क्या है? Which of the following is the antidote of the heparin? क्या होगा राइट आंसर इसका? बहुत पूछे गए सभी क्वेश्चन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, प्रोटामाइन सल्फेट है, ठीक है, ऑप्शन सी। हिपेरिन का एंटीडोट कौन सा होता है? प्रोटामाइन सल्फेट, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, तो ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट है यहाँ पर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर फोर्टी, ये अभी हाल ही में पूछी गई थी, कल का एक एग्जाम्स हुआ था, ठीक है, कल एक एग्जाम्स हुआ था ई पी एफ ओ का, किसका? ई पी एफ ओ का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसकी एज पूछी गई थी कितनी होती है, कितने से कितनी एज लिया, अठारह से चालीस इसमें लिया जाता है, इंक्लूड किया जाता है एज को। एज पूछी जाती है कि कितने कितने से लोग इसमें शामिल हो सकते हैं। अटल पेंशन योजना शुरू कब की गई थी ये आपको बताना है। क्या है राइट आंसर इसका? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, दो हज़ार पंद्रह को ये योजना शुरू की गई थी, ठीक है, दो हज़ार पंद्रह को, ऑप्शन बी। इसमें किस एज ग्रुप के लोग शामिल हो सकते हैं? अठारह से चालीस उम्र के, अठारह से चालीस एज के लोग क्या हो सकते हैं इसमें शामिल हो सकते हैं। कुछ पैसा जमा करना होता है, बाद में इन्हें पेंशन दी जाएगी, ठीक है। अटल पेंशन योजना यही पेंशन, यही एक प्रकार की क्या है, पेंशन योजना है। लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें आंसर बताएं। आयुष्मान भारत योजना कब शुरू की गई थी? When was the Ayushman Bharat scheme launched? क्या है राइट आंसर इसका? कमेंट करिए जो भी राइट आंसर आपको लग रहा हो कि आयुष्मान भारत योजना कब शुरू की गई थी। इसका जो राइट आंसर है ना, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्या? ऑप्शन ए। ये शुरू की गई थी दो हज़ार अठारह में शुरू की गई थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे गए ये सभी क्वेश्चन है। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर करना। जो आपको योजनाएं या स्कीमें नहीं पता थी, ठीक है, तो वो आप लिख लेंगे या याद करेंगे, इनका रिविजन्स कर लेंगे। आज नहीं तो कल आपको भी ज़रूरत पड़ेगी इन सभी योजनाओं की, ठीक है। तो आप इन वीडियो को पॉज करना, दोबारा वीडियो देख लेंगे, आपको कंप्लीटली अच्छी तरह से याद हो जाएंगे, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रैक्टिस करें, ताकि आपको अच्छी तरह से सफलता मिल सके, दुविधा ना रहे किसी प्रकार की। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस ज़रूर करें, ठीक है। नया कोर्स ज़्यादा कुछ भी ना पढ़े आप, ठीक है, जो पढ़ाया जा रहा है बस उतना ही रिविजन करें, ठीक है। हो सकता है आपको डिप्रेशन में जा रहे हो या कोई प्रॉब्लम्स हो रही हो, ठीक है, क्योंकि इस समय एग्जाम्स का जो टाइमिंग चला है, क्लाइमेक्स टाइमिंग होता है, इसलिए आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं। देखिए घबरा के भी कुछ नहीं किया जा सकता इस एग्जाम्स में। क्या है, अगर आप घबरा भी रहे हैं, डिप्रेस भी हो रहे हैं, तो इससे आप कुछ नहीं किया सकता है, केवल आप माइंडली प्रेशर बढ़ा रहे हैं अपना, ठीक है। अच्छी जगह जाएँ, घूमे फिरें थोड़ा, फिर इसके बाद जब भी टाइम मिले फिर इसके बाद पढ़ाई करें, ठीक है। तो ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आ, अगर होना होगा तो हो जाएगा, आपने जितना पढ़ा, देखिए एक दो दिन की पढ़ाई से कुछ नहीं होता, ठीक। बहरहाल जितना कोर्स आपने नोट्स बनाया वगैरह उसका रिवीजन करते रहें, जो पढ़ाया जा रहा है आपको, हो सकता है आपके कुछ क्वेश्चन आप वीडियो ही देख रहे हैं, हो सकता है आपको दो चार क्वेश्चन या दो तीन क्वेश्चन फंस जाएँ, ठीक है, और आप पता चला एक ही नंबर से आप मेरिट में रुक रहे हो, तो हो सकता है आपका यहाँ से इंक्रीज हो जाए, क्योंकि आप अपने मन से पढ़ रहे होंगे जब भी ना, तो मैं समझता हूँ ये सभी आपकी फीलिंग्स, आप काफ़ी डिप्रेस होते होंगे, आपको लगता होगा कि अभी इतना बाकी है उतना बाकी है, क्या करें क्या ना पढ़े, ठीक है। बहरहाल हम क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन कराने की कोशिश करेंगे, आपका पुराना डाटा ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन हो सके और वो क्वेश्चन आ सके आपके एग्जाम्स में। अगर दो चार दस नंबर आपके इंक्रीज किए जा सकते हैं दो चार पाँच दिन में तो अच्छा ही होगा, ठीक है। तो आप ज़्यादा परेशान नहीं होना आपको, ठीक है। परेशान होके वैसे भी कुछ कर नहीं रहोगे, तो जो पढ़ाया जा रहा है उसे आप शांति के साथ पढ़ें, इसका एंजॉय लें, आनंद करें, ओके। तो चलते हैं, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.